नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। लेखपाल और वन रक्षक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए ये प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है और आज ये प्रैक्टिस सेट टू है। इसके अलावा जो छात्र आगे तैयारी कर रहे हो पीईटी की या फिर किसी ऐसे एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हो जहां पर जीके जीएस करंट अफेयर्स का सेक्शन हो, तो वहां उस एग्जाम के लिए भी ये सीरीज उतनी ही इम्पोर्टेंट होगी। स्टार्ट करेंगे हम आज का सेशन और आज के सेशन का पहला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, आपको बताना है राइट आंसर। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा उनतीस अगस्त। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस बारह जनवरी। विश्व युवा दिवस कब मनाया जाता है? ये राष्ट्रीय युवा दिवस था, विश्व युवा दिवस कब मनाया जाता है? बारह अगस्त। तो बारह अगस्त वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जब आपका एग्जाम होगा उसके आस आसपास ये तिथि होगी, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन बन सकता है। विश्व युवा दिवस बारह अगस्त, राष्ट्रीय युवा दिवस बारह जनवरी। राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय टाइगर दिवस उनतीस जुलाई। उन्नीस सौ तिहत्तर को टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ तिहत्तर से। और क्वेश्चन नंबर वन के लिए यहाँ पर हो जाएगा D is the right answer. बाकी के फैक्ट भी आपको याद रखना है। अभी आप देखेंगे हाल ही में बाईस अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया। बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, इसके बाद बुद्ध चरितम महाकाव्य किसने लिखा? बुद्ध चरितम महाकाव्य अश्वघोष। सेकंड का A is the right answer. Question number तीन देखिए, इसके बाद हाल ही में किस राज्य सरकार ने कर्नाटक राज्य के बांध निर्माण कदम के विरुद्ध संकल्प पारित किया? A is the right answer, Tamil Nadu राज्य ने। आप देखेंगे कावेरी जल विवाद को लेकर के अक्सर आप देखेंगे तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल राज्य के बीच बीच में बड़े ये विवाद होता है कावेरी जल के बंटवारे को लेकर के, कावेरी जल नदी के। तो तीन का A is the right answer. Question number four यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर सैनिक स्कूल खोला जाएगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर, वाराणसी, लखनऊ, इटावा, गोरखपुर। उत्तर प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल लखनऊ में खोला गया था। उत्तर प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल लखनऊ में खोला गया था और उत्तर प्रदेश का दूसरा सैनिक स्कूल और हाल ही में इटावा जिले में बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर का C is the right answer.
क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, भोजपुरी के शेक्सपियर के नाम से विख्यात हैं। Question number five, B is the right answer, Bhikhari Thakur. Kalidas को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, इसके बाद केंद्रीय ग्लास एवं सिरेमिक अनुसंधान संस्थान स्थित है खुर्जा में। कानपुर में राष्ट्रीय दलहन संस्थान स्थित है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। भारतीय सब्जी संस्थान वाराणसी में स्थित है, मोदी जी का संसदीय क्षेत्र सब्जी अनुसंधान संस्थान। सिक्स का B is the right answer. प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की अवधि कितनी बढ़ाई गई है? अप्रैल से लेकर के सितंबर तक। इसकी अवधि को छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है, अप्रैल से लेकर के सितंबर तक छः महीना। क्वेश्चन नंबर सेवन का B is the right answer. Question number eight देखिए, इसके बाद हाल ही में किस राज्य में पुतुल उत्सव का आयोजन किया गया? पुतुल उत्सव तो उत्तर प्रदेश राज्य के वाराणसी शहर में हाल ही में पुतुल उत्सव का आयोजन किया गया था। वाराणसी शहर में पुतुल उत्सव का आयोजन किया गया था। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, उत्तर प्रदेश नव निर्वाचित विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर किसे बनाया गया था? जब तक विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव नहीं होता है तब तक प्रोटेम स्पीकर जो है कार्य करते हैं, सभी विधायकों को शपथ दिलाना व अन्य कार्य करते हैं। तो उत्तर प्रदेश नव निर्वाचित विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर किसे बनाया गया? रमापति शास्त्री जी को। और उत्तर प्रदेश नवनिर्वाचित विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? सतीश महाना। ये भी आपको याद रखना है, दोनों ही क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट है। सतीश महाना। इस बार दो डिप्टी सीएम बनाए गए हैं, एक डिप्टी सीएम तो केशव प्रसाद मौर्य जी पहले भी थे और अभी भी हैं, और दूसरे डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक जी को बनाया गया है। नाइन का C is the right answer. Question number ten देखिए, रंगनाथ मंदिर किस शहर में स्थित है? रंगनाथ मंदिर किस शहर में स्थित है? आपको बताना है राइट आंसर। वृंदावन में। टेन का D is the right answer. Question number eleven देखिए, इसके बाद हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस शहर से पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत की है? पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत कहाँ से की गई है? गोरखपुर से।
इलेवन का D is the right answer. Question number twelve, किस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का शिलालेख कहा जाता है? भारतीय शिक्षा का शिलालेख कहा जाता है। लेखपाल के लिए ग्रामीण परिवेश का प्रैक्टिस सेट हमने अलग चला रखा है। जो विषय कॉमन है या जो सेक्शन कॉमन है वो तो दोनों के लिए एक में ही प्रैक्टिस सेट चलेगा, लेकिन जो अलग है जैसे ग्रामीण परिवेश हो गया लेखपाल के लिए तो अलग प्रैक्टिस सेट चलेगा, उसका प्रीवियस ईयर का भी हमने डाल रखा है लेखपाल का। वन रक्षक के लिए हमने पहले भी काफ़ी प्रैक्टिस सेट चलाए थे, लेकिन एग्जाम हो ही नहीं पा रहा है। अब जा कर के फिर से एग्जाम डेट घोषित हुआ है, तो अब नए सिरे से प्रैक्टिस सेट आपको मिलते रहेंगे। लेकिन हमारा जो है ज़्यादा फोकस लेखपाल पर है और साथ ही साथ वन रक्षक की परीक्षा को लेकर के भी। तो उन डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का शिलालेख कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का A is the right answer. Question number thirteen देखिए, किस शहर में देश का प्रथम स्टील कचरे से निर्मित सड़क का निर्माण किया गया? देश का प्रथम है ये, पहली बार। तो गुजरात राज्य के सूरत शहर में सबसे पहली स्टील कचरे से निर्मित सड़क का निर्माण किया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का C is the right answer. Question number fourteen देखिए, हाल ही में 25 मार्च 2022 को किसे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो अभी वर्तमान में गाय राइडर जी थे, अब इनके जगह पर गिलबर्ट एफ होंगबो को नया महानिदेशक आईएलओ का बनाया गया है। वर्तमान में ये थे, अभी इनकी जगह पे अब गिलबर्ट एफ होंगबो महानिदेशक का कार्यभार संभालेंगे आईएलओ का। आईएलओ का मुख्यालय कहाँ पर है, अगर आप बता सकते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। इसकी स्थापना कब की गई थी ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, हाल ही में भारत का कौन सा शहर 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन लक्ष्य निर्धारित करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का D is the right answer. ये भी देखिए भारत का पहला शहर बन, बना है शून्य कार्बन उत्सर्जन लक्ष्य निर्धारित करने वाला 2050 तक। तो ये क्वेश्चन भी अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। तो मुंबई शहर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का डी। साथियों, ये छोटी सी प्रैक्टिस सेट प्रैक्टिस श्रृंखला अभी चलाई जा रही है और प्रैक्टिस श्रृंखला में प्रश्नों की संख्या को कम से कम पचास तक किया जाएगा। कोई भी प्रैक्टिस सेट हो, चाहे रीजनिंग का हो, चाहे हिंदी का हो, चाहे GK GS current affair का हो, या फिर लेखपाल के लिए ग्रामीण परिवेश का अलग से हो, या फिर वन रक्षक के लिए कोई पार्ट हो, तो आपको ये क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे आने वाले समय में, बहुत जल्द आपको मिलेंगे। लेकिन अभी आप सभी से निवेदन है कि प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने न किया हो। सेशन कैसा लगा आप सभी को ये भी आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।